ishamalviya तो लगी माफ़ी मांगने। चलिए बताते हैं। दरअसल इतने दिनों से जो अभिषेक के साथ पोकिंग चल रही थी, अ, तेरे पापा ने तुझे थप्पड़ मारा, तूने टीवी तोड़ी, ले तोड़ दे टीवी, ये सारी जो बातें चल रही थी, अब इस पे जब अभिषेक की मदर आई घर के अंदर तो उन्होंने कहा कि भाई, उन्होंने नहीं, स्पेशली बिग बॉस ने ये चाहा कि भाई अभिषेक की मदर ईशा से ज़रूर कुछ कहेंगी, ज़रूर उनको कोई शिकायत होगी, तो फिर से थेरेपी रूम में बुलाया, जैसे कि अंकिता के साथ जो इंसिडेंट हुआ था आ, कि आइए थेरेपी रूम में, कोई आपको सुन नहीं रहा है और यहाँ आप अपने मन की भड़ास निकालिए। तो अभिषेक की मदर बहुत पोलाइट और बड़ी स्वीट सी दिखी। अभिषेक बहुत बुरी तरीके से रो रहा था और उन्होंने समझाया भी कि बेटा कोई बात नहीं है, तो बहुत अच्छा दिख रहा है और इस तरीके की चीज़ें बताई। उसके बाद जब थेरेपी रूम में गए तो उन्होंने कहा कि बेटा एक बात बताओ कि कब अभिषेक के पापा ने अभिषेक को थप्पड़ मारा था तुम्हारे सामने, कब ऐसा कुछ हुआ है, कब हमारे घर में टीवी टूटी है बेटा? तो ईशा कहती है सॉरी आंटी, मैं आपसे अंकल से सबसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ अगर आप लोग हर्ट हुए हो तो। आ, मुझे ना, मैंने देखा नहीं है लेकिन अभिषेक ने मुझे बताया तो मैंने इसलिए बोला था। तो आंटी कहती हैं कि देखो बेटा ठीक है, आप गेम की बातें करो, यहाँ आए हो गेम से रिलेटेड बातें करो, घर के अंदर की बातें करो, बाहर की बातें करने का क्या मतलब है, बाहर की बातें मत करो, यहाँ वो आप करने तो नहीं आए हो ना। मतलब बड़े स्वीटली वो समझाती हैं और ईशा कंटिन्यू उनसे माफ़ी मांग रही होती हैं कि आंटी सॉरी मुझसे गलती हो गई, मैं अब दोबारा आप लोगों को हर्ट नहीं करूँगी, अगर आप लोगों को बुरा लगा हो तो मैं अब दोबारा ये चीज़ें नहीं करूँगी। और इस तरीके से ईशा सॉरी बोलती हुई नज़र आई। ईशा का ये वाला जेस्चर हमें अच्छा लगा, लेकिन फिर कहीं ना कहीं ये भी है कि ईशा अगर ऐसे किसी सिचुएशन में आती हैं तो वो तुरंत सॉरी बोल के मामले को रफा दफा कर देती हैं। ये चीज़ उनके अंदर है और हमें वो देखने को क्लियरली मिली है। अभिषेक की मदर के आने से अभिषेक पूरा बूस्ट हो चुका है और अब अभिषेक का गेम जो दो हफ्ते का बचा हुआ है उसमें बस वो थोड़ी गलतियां जो वो कर देता है ना, अग्रेसिवली चार्ज जो करता है, वो सारी चीज़ें ना करे तो उसका गेम बहुत अच्छा है। हालांकि वोट्स की अगर बात की जाए तो वोट्स अभी भी अभिषेक को कम आ रहे हैं, मतलब अगर मुनावर से कंपैरिजन हम करने जाएंगे तो उसके मुकाबले में, क्योंकि मुनावर का एक भैया एक कल्ट फैन फॉलोइंग है और अभिषेक की वैसी वाली नहीं। हालांकि अभी अभिषेक के साथ बहुत सारे लोग आए हैं और मुझे लगता है कि ये जो लोग हैं वो जेन्युइन पीपल हैं, वो लोग वाकई में अभिषेक को प्यार करते हैं। उन्होंने अभिषेक की जर्नी को देखी है डे वन से कि वो बंदा घर के अंदर एंटर हुआ, वो अग्रेसिव था, हम सब ने कहा, स्पेशली मैंने भी कहा कि भाई ये क्या है, ये तो कॉपी करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बाद में हमें भी रियलाइज़ हुआ कि हम गलत थे और अभिषेक ऐसा ही है जो वो बोलता था मैं ऐसा ही हूँ, मैं ऐसा ही हूँ, तो हमें भी अजीब सा लगता था कि भाई ये क्या है, मैं ऐसा ही हूँ। तो वाकई में वो ऐसा ही है कि वो लड़ता है, झगड़ता है, इमोशनल है, ओवर है वो हर चीज़ में, मैं ये कहूँगी। अगर वो लड़ेगा तो भी ओवर करेगा, अगर वो रोएगा तो भी ओवर करेगा, अगर वो हंसेगा तो भी ओवर करेगा। तो वो एक्सट्रीम हर चीज़ को करता है और जो चीज़ हमें नज़र आती है क्लियरली देखने में। तो ईशा और अभिषेक की मदर की बात हुई है, जहाँ पे ईशा ने क्लियरली सॉरी बोला है कि आंटी मेरे से गलती हो गई, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ और बाहर अंकल से भी मैं माफ़ी मांगती हूँ। अब आपका क्या है कहना, कमेंट में बताना।